जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है exam Guruji by Arvind sir YouTube channel में। मेरे प्यारे भाई UPSSSC PET EXAM के लिए आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन मॉडल पेपर शुरू हो चुका है। आइए गाइस आज के इस इंपॉर्टेंट PRACTICE SET की शुरुआत करते हैं और आपके सामने क्वेश्चन रखते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं मेरे प्यारे भाई कि UPSSSC PET EXAM 2022 के लिए साइंस की एक मैराथन क्लास आ रही है, ठीक है। साइंस की एक मैराथन क्लास है गाइस, ये आएगी आपकी 25 सितंबर को सुबह 11 बजे। गाइस 25 सितंबर सुबह 11 बजे आपकी ये क्लास होगी। पहले ये क्लास आपकी जो है मेरे प्यारे भाई 7 बजे होने वाली थी, लेकिन अब इसका टाइम चेंज करके सुबह 11 बजे कर दिया गया है। तो याद रखिए UPSSSC PET EXAM 2022 के लिए साइंस की एक महामैराथन क्लास 25 सितंबर सुबह 11 बजे आपके लिए आएगी। मेरे प्यारे भाई आपका एक भी प्रश्न नहीं बचेगा। आप गाइज हर एक क्वेश्चन को फोल्ड कराओगे, चाहे जहां से भी क्वेश्चन आ जाए साइंस का पाँच के पांचों आपका पक्का है, ये बात आप मान लीजिएगा। इसमें गाइज हम आपके साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी इन तीनों चैप्टर्स को कवर करेंगे, ठीक है। तो गाइज आप याद रखिएगा 25 सितंबर सुबह 11 बजे आपके लिए खास होगा, क्योंकि इसमें साइंस का आपका पांच क्वेश्चन खल्लास होगा। आइए आज की इस बेहतरीन PRACTICE SET की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जहांगीर द्वारा किस कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने को अधिकृत किया गया था? इसका आंसर आप बताएंगे, जहांगीर द्वारा किस कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने को अधिकृत किया गया था? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा English East India Company. Correct answer हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई की पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय कन्नौज पर निम्नलिखित में से किस वंश का शासन था? इसका आंसर आप बताएंगे कि पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय कन्नौज पर निम्नलिखित में से किस वंश का शासन था? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गहड़वाल वंश। ऑप्शन डी जो है ये आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी गहड़वाल वंश बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने कि गुप्त स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? इसका आंसर आप बताएंगे कि गुप्त स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था। फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए, सही आंसर क्या हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि गुप्त काल में जो गाइस स्वर्ण मुद्रा थी उसे दीनार कहा जाता था, ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि जैन धर्म में संलेखना से तात्पर्य है। जैन धर्म में जो गाइस संलेखना है इससे क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर चार का आंसर आप बताएंगे।
सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा उपवास द्वारा प्राण त्याग। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं कि उपवास द्वारा प्राण त्याग, ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? मेरे प्यारे मित्र याद रखिएगा, भारतीय पुरातत्व का जनक जो ये अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं कि अलेक्जेंडर कनिंघम बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, इसको देखिएगा इसकी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो कि 1931 में हुआ, में कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने वाले नेता कौन थे? सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा Mahatma Gandhi. Option A correct answer हो जाएगा। अगला कि अखिल भारतीय राजनीति में गांधी का पहला साहसिक कदम था। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ का, वो हो जाएगा चंपारण आंदोलन। ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी चंपारण आंदोलन बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि बंगाल का विभाजन करने वाले गवर्नर जनरल कौन थे? सही आंसर हो जाएगा बंगाल का विभाजन जो है गाइस ये लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में हुआ था। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक कर्जन। अगला आपके सामने 1857 में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन ए बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए लॉर्ड कैनिंग बता रहे हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने गाइस की उच्चतम लवणता पाई जाती है। उच्चतम लवणता जो है किसमें पाई जाती है, इसका आंसर आप बताएंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा वान झील टर्की में। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका आंसर आप बताएंगे कि कौन सा कथन सही नहीं है। फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए मेरे प्यारे भाई। सही आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखो कौन सा कथन सही नहीं है ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा, हो जाएगा अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला कि लवणीय जल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं?
मेरे प्यारे भाई, अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी मित्र पहले क्लास को दिल की गहराई से लाइक जरूर कर देंगे और जो चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। तो जो भी मित्र चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे और जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया हमें सभी मित्र एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक भी कर देंगे। लवणीय जल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं, यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गाइज यहाँ पर हेलोफाइट्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number A halophytes, option C जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखो, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में कृषि जोत कर सुझाव दिया था? गाइज इसका आंसर आप बताएंगे। सही आंसर हो जाएगा राज्य समिति, option number A correct answer हो जाएगा। अगला कि बैंक दर का आशय क्या है? अब देखो मेरे प्यारे भाई, बैंक दर का आशय क्या है, यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का हो जाएगा केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भैया मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि अवमूल्यन तब अधिक कारगर होता है जब, अब इसका आंसर आप बताएंगे क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विदेशों में निर्वात मांग की जब लोच अधिक हो। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला कि वह न्यूनतम जनसंख्या कितनी है जिसके नीचे तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम के अंतर्गत उपबंध के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतें गठित नहीं की जा सकती। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 21 का वो हो जाएगा 20 lakh, option B correct answer हो जाएगा। बताइए मेरे प्यारे भाई, वह न्यूनतम जनसंख्या कितनी है जिसके नीचे अधिनियम के उपबंध के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतें गठित नहीं की जा सकती? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 20 लाख। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला कि निम्न में से किस विषय पर राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद से सलाह लेना आवश्यक नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है बात करें क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? परफेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा विधेयकों पर स्वीकृति देना, ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा राजदूतों की नियुक्ति, राज्यपाल द्वारा प्रेषित विधेयकों पर स्वीकृति और लोकसभा भंग करना, इस पर गाइस राष्ट्रपति से मंत्रिपरिषद से सलाह लेना आवश्यक है, लेकिन गाइस विधेयकों पर जो स्वीकृति देना है इस पर कोई भी आवश्यक नहीं है। अगला कि हम न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था देखते हैं। अब इसका आंसर आपको बताना है कहाँ पर, क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा भारत और यूएसए दोनों में। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला गाइस आपका साइंस से है, निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता यानी यूनिवर्सल डोनर जो है ये गाइस है। कहने का मतलब है गाइस कि सार्वत्रिक यानी कि सभी को देने वाला इसमें रक्त समूह कौन सा हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा?
देखो गाइस सभी को रक्त समूह देने वाला वो हो जाएगा गाइस यहाँ पर सर्वदाता कहलाता है ओ और सर्वग्राही ए बी, ठीक है। यहाँ पर आपसे सर्वदाता पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि डीएनए की द्विकुंडलिन संरचना किसके द्वारा दी गई थी? डीएनए की द्विकुंडलिन संरचना जो है किसके द्वारा दी गई थी, इसका आंसर आप बताएंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गाइज यहाँ पर वाटसन तथा क्रिक के द्वारा। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में आने वाला एक्वारेजिया निम्नलिखित को मिलाकर बनाया जाता है। देखो गाइज मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि आपके लिए साइंस की महामैराथन क्लास आ रही है पच्चीस सितंबर को, तो आप सभी उस क्लास को जरूर देखिएगा। ग्यारह बजे आपकी क्लास शुरू हो जाएगी, ठीक है। स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में आने वाला एक्वारेजिया निम्नलिखित को मिलाकर बनाया जाता है, बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि नाइट्रिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिला करके स्वर्णकारों के द्वारा एक्वारेजिया का निर्माण किया जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कि प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट विद्युत धारा में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा, बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी जल्दी कमेंट करके बता दिया करो मेरे प्यारे मित्र, फटाफट कमेंट करके बताओ। प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट विद्युत धारा में परिवर्तित किया जाता है, सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का वो हो जाएगा गाइस रेक्टिफायर द्वारा। ऑप्शन डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी रेक्टिफायर बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला गाइस की पायरी हीलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे मापने के लिए किया जाता है? पायरी हीलियो जो गाइस मीटर है इसके द्वारा हम किसका मापन करते हैं, इसका आंसर आपको बताना है। जल्दी जल्दी आंसर बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। और जो भी मित्र अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वो एक बार लाइक ज़रूर कर देंगे। देखो मित्र मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं, जी जान शिद्दत लगा रहे हैं, तो जिम्मेदारी आपकी बनती है, फर्ज आपका है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया मैं एक बार लाइक ज़रूर कर देंगे। जो चैनल पर पहली बार आए मैं सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सोलियर रेडिएशन को। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला गाइस की माता पिता लोहे के चने चबाकर बच्चे को पढ़ाते हैं, रेखांकित मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। यानी लोहे के चने चबाना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है आप बताएंगे। और वैसे भी गाइस यहाँ पर बात जो लिखी गई है बहुत ही सही बात है कि गाइस माता पिता आपके लिए मजदूरी करके गाइस आपको पैसे देते हैं ताकि आप अपनी पढ़ाई कर सको। और गाइस आप अगर उनके विश्वास को बनाए रखना चाहते हो तो मेहनत कीजिए, जी जान शिद्दत लगाइए ताकि गाइस आप सिलेक्शन ले सको। तो बताइए मेरे मित्र, माता पिता लोहे के चने चबाकर बच्चों को पढ़ाते हैं। रेखांकित मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करना है, यानी कि लोहे का चना चबाना, इस मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा बहुत कठिनाई झेलना। करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अगला कि निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य को पहचानिए। मेरे प्यारे भाई, आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। पहला ऑप्शन देखो गाइस, राधा घर नहीं है, ये गलत है गाइस, राधा घर पर नहीं है ये होना चाहिए, ठीक है, ये गलत हो गया। राम पाठशाला में बैठा होना चाहिए, आप अवश्य सुने होंगे, ये गाइस गलत है यहाँ पर भी, क्योंकि गाइस आप अवश्य सुने होंगे ये ऐसा नहीं होगा, आपने अवश्य सुना होगा, इस प्रकार होना चाहिए था। मैंने एक नाटक का अनुवाद किया, हाँ बिल्कुल सही है, करेक्ट क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला कि अन्य और अन्य शब्द युग्म के सही अर्थभेद का चयन कीजिए। अब आपको ये बताना है कि इस अन्य और इस अन्य का अर्थ क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। अब देखो मेरे प्यारे भाई, इस अन्न का जो मतलब होता है, इस अन्न का मतलब होता है वो होता है अनाज, और इस अन्न का जो मतलब होता है मेरे प्यारे भाई ये होता है दूसरा, ठीक है। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा इसका मतलब ये होगा और इसका मतलब ये होगा, करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला गाइस कि निम्न में से कौन सा शब्द सरस्वती शब्द का समानार्थी नहीं है? सरस्वती शब्द का समानार्थी नहीं है, यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है। जल्दबाजी नहीं करेंगे, सोचने समझने के बाद आंसर देंगे। सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर सुधी। सुधी जो है गाइस ये सरस्वती शब्द का पर्यायवाची नहीं है, जबकि यहाँ पर आप देखो गाइस वागेश्वरी, शारदा, वाणी, भारती, ये सभी जो है गाइस ये सरस्वती माता के पर्यायवाची होते हैं, लेकिन मेरे प्यारे भाई सुधी जो है ये इसका पर्यायवाची नहीं होता है। करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला कि अंधेर नाटक मतलब अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है, यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है, बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है? याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई, ये प्रश्न जो आपके सामने है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसका स्क्रीनशॉट या पेन डाउन कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, आप देख लेना, ठीक है। अब देखो गाइस अंधेर नगरी, इसके रचयिता कौन है गाइस, वो है भारतेंदु हरिश्चंद्र। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि मधुबनी कला जो है ये कहाँ प्रसिद्ध है? मधुबनी कला जो है ये कहाँ प्रसिद्ध है, इसका आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा।
मेरे मित्र याद रखिएगा, मधुबनी कला जो है ये मिथिला में प्रसिद्ध है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला गाइस कि निम्नलिखित में से क्या एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ध्यान दीजिएगा, आपसे प्रश्न क्या पूछ रहा है कि इसमें कौन एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। अब देखो गाइज यहाँ पर जल वाष्प हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ओजोन हो गया, ये गाइज आपकी ग्रीन हाउस गैस हैं। लेकिन गाइज कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर बहन ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा, परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कि सबसे पहले पारिस्थितिक तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र बता रहे हैं कि एम जी जो गाइज हैं, ए जी टॉन्सले, इन्होंने सबसे पहले पारिस्थितिक तंत्र का प्रयोग किया, ऑप्शन ए बता रहे हैं, बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? मेरे प्यारे भाई अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक बार सभी मित्र पहले लाइक कर दो। मेहनत हम आपके लिए करें, जी जान शिद्दत लगा रहे हैं तो जिम्मेदारी तो आपकी ये बनती ही है, आपका ये फ़र्ज़ है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो, ठीक है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, फुल नोट्स भी आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, ठीक है। नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है, प्रश्न आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई सिक्किम में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने अप्रैल 2022 में करंट अफेयर आ गया है। अप्रैल 2022 में किस रेलवे ने मिशन 100% विद्युतीकरण पूरा किया? इसका आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या हो जाएगा? गाइस कौन सा रेलवे है जो अप्रैल 2022 में मिशन 100% विद्युतीकरण पूरा किया? सही हो जाएगा कोंकण रेलवे, ऑप्शन बी जो है यह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे मित्र प्यारे भैया ऑप्शन बी बता रहे कोंकण रेलवे, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला गाइस कि अप्रैल 2022 में किस संस्था ने फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? अप्रैल 2022 में किस संस्था ने फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? इसका आंसर आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 67 सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उच्चतम न्यायालय ने, ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे मित्र प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन बी उच्चतम न्यायालय बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला कि अप्रैल 2022 में जारी Q S world university ranking में कौन सा शीर्ष स्थान पर है?
अप्रैल 2022 में जारी Q S world university ranking में गाइस कौन सा शीर्ष स्थान पर है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका हो जाएगा गाइस यहाँ पर Massachusetts Institutes of Technology. Guys Massachusetts Institute of Technology जो है गाइस ये Q S world university ranking में सबसे शीर्ष स्थान पर है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कि अप्रैल 2022 में किस राज्य सरकार ने भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक हज़ार चौंसठ anti corruption mobile app launch किया? बताइए मेरे प्यारे भाई, अप्रैल 2022 में किस राज्य सरकार ने भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक हज़ार चौंसठ anti corruption mobile app launch किया? सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 69 का वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई उत्तराखंड ने। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड बता रहे हैं, बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला की प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शत प्रतिशत नामांकन सुनिश्चित करने के लिए उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा स्कूल चलो अभियान का शुभारंभ किया गया? कहने का मतलब यह है मेरे प्यारे भाई कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शत प्रतिशत नामांकन सुनिश्चित करने के लिए और उसे गाइज सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार के द्वारा स्कूल चलो अभियान का शुरुआत किया गया है? इसका आंसर आप बताएंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए। और जो भी मित्र अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया हमें लाइक ज़रूर कर देंगे। जो चैनल पर पहली बार आए हमें सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अपना उत्तर प्रदेश। ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई मित्र यहाँ पर option number A Uttar Pradesh बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई ये रहा आपके सामने इसका आंसर की आपको पीडीएफ के साथ मिल जाएगा, जाकर के आपको इसकी पीडीएफ ले लेना है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में, एक भी रुपये आपसे नहीं ले जाते हैं। और आप गाइस जान ही गए हैं कि गाइस आपके लिए UPSSSC PET EXAM 2022 के लिए साइंस की एक मैराथन क्लास आ रही है। सो गाइस 25 सितंबर सुबह 11 बजे होगी, बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब क्लास होगी। अगर आप इस क्लास को पूरा देख लेते हो गाइस तो ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि एक भी प्रश्न आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा। तो गाइस ये ध्यान रखिएगा, 25 सितंबर सुबह 11 बजे आपके लिए खास होगा, क्योंकि इसमें साइंस के गाइस फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के क्वेश्चन खल्लास होंगे। मेरे मित्र आप इस क्लास के लिए तैयार हैं या नहीं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की इस क्लास में आपका स्कोर कितना रहा ये भी बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक करके ही जाना, और गाइस कैसी भी लगी हो आप अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। ठीक है, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और गाइस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।